आतो दोस्तो मैंने आगे वीडियो में आपको दिखाया कि हेडवाल हेड में कैसे फिटिंग किये जाते है तो अभी हेड हमने कम्प्लेट फिटिंग कर लिया है तो अभी हमें हेड को एंजिन के साथ फिटिंग करना है तो सबसे पहले हमें ये hair gasket को fitting करना है तो आप देख सकते हैं ये hair gasket यहाँ पर fitting होगा तो यहाँ पर लिखका हुआ है इसको top side आपको camera में डिख जाए तो ये top आला हिस्सा हमें कुछ इस तरह से उपे के और fitting करना है यानि ये hair gasket ये ऐसे fitting होगा यहाँ पर तो दोस्तों में इसको जल्दी से fitting कर देता हूँ ताकि ये video लंबा ना हो जाए तो इस तरह से हमें इसको select नीचे उपे के और लगा लेना है ताकि hair gas क्लिकेज ना हो तो इस तरह से ये select लगाने के बाद अभी हमारा hair complete है ये वाला तो हम इसको जल्दी से fitting कर लेते हैं और इसको हमें अच्छे से देख लेना है कि ये सही बैठा भी है या नहीं उसके बार इसका ये सभी बोल 19 नमर का दोस्तों इस तरह से हमें इसको पहले सभी 19 नमर का जो बोल hair का लगा हुआ है उसे हलके हलके सभी बोल को हमें कस लेना है ना कि हम इसको एक और से कसना है तो इस तरह से सभी बोल को पहले हमें थोरा loose कसना है उसके बाद ये 19 नमर का बोल है तो मैं इसको 90 पे set करता हूँ ये tolerance को इसको मैं 90 का talk set करके tight करता हूँ तो अभी ये tolerance को मैंने 90 पे set कर लिया है यान इसको मैं 90 पे सभी बोल को कस लूँगा और हमें इसका आमने सामने से सभी बोल को कसना है न के एक और से देख सकते इस तरह से हमें अलग-अलग एक दूसरे की opposite side चा हमें इसको tight करना है क्याकर हमारा hair complete fitting हो तो दोस्तो गर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे जाड़ा से जाड़ा हमारे और किसान भाईयों में भी इसे share करें और हाँ दोस्तो ये मेरे सभी वीडियो हमारे किसान भाईयों की जानकारी के लिए बना रहा हूँ क्योंकि हमारे mechanical भाईयों को तो इस चीज की पूरी पूरी जानकारी है हमसे भी अच्छी तो प्लीज आप ये मेरे सभी वीडियो हमारे किसान भाईयों में share करना न भूले और हाँ दोस्तो गर आपको ये वीडियो पसंद आठा है तो लाइक करना न भूले क्योंकि दोस्तो आपकी एक लाइक हमारा होसला बराती है और हमें और भी अच्छा अच्छे वीडियो बनाने के लिए उच्छाइट करती है तो प्लीज आप हमारे वीडियो को लाइक जरूर करे और चैनल को टैपिट भी हम जल्दी से ये वाला फिटिंग कर लेते हैं और इसको भी इसकी जो 19 नमर के 4 बोल्ट है उसको भी हम टॉक्रेंज की मदद से 90 नमर का टॉक्रेंज के उसको भी टाइट कर लेंगे दोस्तो तो भी यहाँ पे हमें सावडानी बरतना है दोस्तों क्यूंके इसका पुस्रोर देख के हमें फिटिंग करना है कि यह साइड में तो नहीं हो गया है नहीं तो यह तेरा मेरा हो जाएगा तो इसको हमें यहाँ पे सावडानी बरतना है तो चलो इसको भी हम ट्रॉक लगा लेते हैं तो जल्दी से हम ट्रॉकर को भी ट्रॉकरेंज की मदद से कस लेते हैं हाँ तो दोस्तो मैं नेक्स आपको उसका टैपिट कैसे सेटिंग किया जाता है वो दिखाऊंगा डोई राउन में सारे के सारे टैपिट में सेट करके दिखाऊंगा तो अभी हेट कम्प्लेट फिटिंग हो चुका है आप देख सकते है तो दोस्तो मैं आपको नेक्स इसका टैपिट कैसे सेटिंग करते है वो दिखाऊंगा